दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel MCSA बस्ती में। दोस्तों, हम लोग प्रश्नों की श्रृंखला कर रहे हैं, ज्योग्राफी के प्रश्नों की श्रृंखला भी साथ साथ चल रही है और आज हम लोगों का पॉलिटी सिविक्स का प्रश्नों की श्रृंखला है, जिसमें हम लोग देख रहे हैं विधायिका के प्रश्नों को। विधायिका के से संबंधित जितने भी आयोग में आए हुए क्वेश्चंस हैं या आने की जो प्रोबेबिलिटी है, वो सारे प्रश्न हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। उम्मीद है ये सेगमेंट आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन लग रहा होगा और विधायिका पर एक आपकी अच्छी पकड़ बन रही होगी। आइए इसी क्रम में अपने क्लासेस स्टार्ट करते हैं और और भी कुछ विशेष चीज़ें जानते हैं संसद के सदस्यों के संदर्भ में, संसद के बारे में कुछ विशेष बातें जानते हैं और निश्चित तौर से इसको रिवीजन करते रहिएगा, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। ये जो सारे सेगमेंट्स स्टार्ट हो गए हैं ना दोस्तों, यदि आप ईमानदारी से पढ़ते रहेंगे तो आने वाला जो वर्ष है वो आपका अपना होगा। जिस सपने के साथ आप किसी चीज़ में लगे हुए हैं निश्चित तौर से वो पूरे हो पाएंगे। ये तभी सत्य हो पाएगा जब आपकी मेहनत का प्रतिशत भी बिल्कुल बेहतरीन तरीके से उसी के परिप्रेक्ष्य में होगा जितना आपका सपना या मकसद आपका है। तो दोस्तों, अपने समय के मूल्य को समझिए और खूब ईमानदारी पूर्वक निष्ठा के साथ अपनी मेहनत को कंटिन्यू रखिए। आइए स्टार्ट करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला को। पहला प्रश्न आपके सामने है, क्वेश्चन है, संसद के किसी सदस्य द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा विशेषाधिकार उपयोग किया जाता है? ठीक है, संसद के किसी सदस्य द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा विशेषाधिकार प्रयुक्त किया जाता है, ये आपको बताना है। संसद के किसी सदस्य द्वारा कौन सा विशेषाधिकार उपयोग किया जाता है, तो क्या होता होगा इसमें, जवाब दीजिए। प्रश्न देख लीजिए, कूट में आपको जवाब देना है, मैं आपको प्रश्नों को दिखा दे रहा हूँ, कूट में आपको जवाब देना होगा। ठीक है, अब चार इसमें दे रहा है कूट में और कह रहा है, कुल मिला के प्रश्न का ये सार है कि संसद के किसी सदस्य द्वारा कौन से विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं, यानी कि कुल मिला के कहना, मैंने अभी अब आपको बताया कि संसद के सदस्यों को क्या विशेषाधिकार प्राप्त है, बस प्रश्न का ये सार है। ठीक है, तो पहला प्रश्न है आपका आपराधिक मुकदमों में गिरफ्तारी से स्वतंत्रता। दूसरा है निवारक निरोध के कानून के अंतर्गत गिरफ्तारी स्वतंत्रता। तीसरा है सदन की दीवार के भीतर वाक स्वतंत्रता। और चौथा है जब तक सदन की अनुमति ना हो गवाह के रूप में प्रमाण न देने की स्वतंत्रता। तो बताइए इसमें क्या-क्या विशेषाधिकार संसद के सदस्य को, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी एमपी को क्या-क्या सुविधाएं मिली हुई हैं, तो जरा सा आप ध्यान रखिएगा, एमपी को क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिली हुई हैं ये आपको पूछा है। तो ज़रा जान लीजिए दोस्तों, जवाब आप लोगों का आ जाना चाहिए। मैं अब इसकी डिटेल कर रहा हूँ, आपको ध्यान से सुनिएगा इस बात को कि देखिए संसदीय विशेषाधिकार जो दिया गया है ना, वो आर्टिकल 105 में दिया गया है। संसदीय विशेषाधिकार यानी संसद के सदस्यों को जो विशेषाधिकार प्राप्त हैं आर्टिकल किसमें है, 105 में वर्णित है। संसदीय विशेषाधिकारों का उल्लेख किया गया है। ठीक है, और इसमें मूलतः दो तरह के अधिकार जो है इनको प्रदान किए गए हैं। एक क्या किया दिया गया है, एक तो आपका अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार इनको दिया गया है, ठीक है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है जो कि आर्टिकल 105(1 में है, ठीक है। संसद की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि बाउंड्री वाल के अंदर, संसद के अंदर कुछ भी ये कह सकते हैं, उस पर कोई वैधानिक कार्रवाई नहीं की जाएगी 105 के अंतर्गत, ठीक है। 105(1 अनुच्छेद 105(1 मैंने अभी आपको बताया संसदीय विशेषाधिकार किस आर्टिकल में, 105 में। 105(1 में क्या कहा गया है, संसद में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसमें है, संसद में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी संसद के अंदर, ठीक है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ये दिया गया है आपको। दूसरे में क्या है, कार्रवाइयों के प्रशासन पर जो एक सौ अनु-, सॉरी इसमें बता दूं मैं, अनुच्छेद 105, ठीक है, एक सौ पाँच दो, एक सौ पाँच दो क्या कहता है, ये कहता है कार्रवाइयों के प्रशासन का अधिकार, ठीक है, कार्रवाइयों के प्रशासन का अधिकार इनको दिया गया है। तो दो इनको, अ, मूल रूप से दो, अ, अधिकार प्राप्त हैं संसद के, अ, संसदीय विशेषाधिकार के अंतर्गत, ठीक है। अब ये दो तरह के अधिकार जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं जान लीजिए। एक तो जो व्यक्तिगत, जैसे इसको अगर देखा जाए संसदीय विशेषाधिकार को दो वर्गों में विभक्त किया गया है। पहला है एक तो सामूहिक, अ, सु-, जो है इनको आज़ादी मिली रहती है, सामूहिक स्वतंत्रता मिली हुई है, और दूसरा व्यक्तिगत स्वतंत्रता मिली हुई है। कौन सी एक है, एक इनको मिली है, दो तरह की स्वतंत्रताएं मिली हैं। एक तो सामूहिक है, कौन सी है, एक सामूहिक स्वतंत्रता है, और दूसरा है व्यक्तिगत। व्यक्तिगत यानी कि एमपी का व्यक्तिगत राइट होगा और एमपी लोगों का सामूहिक, ठीक है, सामूहिक अधिकार मतलब पावर मिली हुई है। अब देखिए व्यक्तिगत क्या है, व्यक्तिगत ये है कि संसद का सत्र शुरू होने से, कोई सत्र शुरू हो रहा है, जैसे मान लो तीन तरह के सत्र, मान लो क्या तीन तरह के सत्र होते हैं आपके। एक आपका होता है शुरुआती जनवरी महीने से जब शुरू होता है, जनवरी के महीना तो आपका छुट्टी का चला जाता है, फिर फरवरी से जो शुरू होता है आपका बजट सत्र शुरू होता है, ठीक है। और बजट सत्र जब शुरू होता है तो ये फिर बजट आपका सत्र कितने महीने चलता है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, अप्रैल तक ये जाता है, अप्रैल और मई, मई तक जाता है। जून आपकी छुट्टी रहती है, ठीक है, जून का सत्र आपका छुट्टी रहता है। जून के बाद के सत्र में अगर आप देखेंगे तो जुलाई से आपका मानसून सत्र स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। मानसून सत्र रहता है आपका जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है, सितंबर रहता है, फिर आपका अक्टूबर रहता है, ठीक है, अक्टूबर तक ये जाता है। अक्टूबर के बाद नवंबर आपकी छुट्टी रहती है, ठीक है, सॉरी ये जाता है आपका सितंबर तक, अक्टूबर आपकी छुट्टी रहती है। नवंबर और दिसंबर का जो महीना चलता है आपका, ये आपका चलता है कैसा, ये आपका, अ, शीतकालीन सत्र रहता है आपका, ठीक, शीतकालीन सत्र चलता है। एक एक महीने की छुट्टी बीच में रहा करती है, ठीक है। तीन सत्र हैं, तीन छुट्टी मिलती है, तो तीन सत्र आपको मिले हैं। अब क्या कह रहा है कि यहाँ पर हम बताना क्या चाह रहे हैं, बताना हम ये चाह रहे हैं आपको कि जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता मिली है ना दोस्तों, इन्हीं में से कोई एक सत्र स्टार्ट जब होगा, मान लो हम बजट सत्र स्टार्ट कर रहे हैं, अब वो आपका फरवरी से स्टार्ट हुआ, ठीक है, एक फरवरी से स्टार्ट हुआ, इसके 40 दिन पहले, या मान लो हम मानसून सत्र को ले लेते हैं, यहाँ थोड़ा आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, बजट सत्र ले लेते हैं, मानसून सत्र ले लेते हैं जो कि जुलाई से स्टार्ट होता है। अब जुलाई के 40 दिन पहले, ठीक है, और जब ये सत्र समाप्त होगा, ठीक है, जब ये सत्र समाप्त होगा तो सत्र आपका समाप्त कब होगा? सितंबर में समाप्त होगा आपका, ठीक है, सितंबर में समाप्त होगा, अक्टूबर का पूरा महीना और 10 दिन और, यानी कि जब ये सत्र समाप्त, ऐसे समझिए सत्र जब समाप्त होगा, सत्र के 40 दिन बाद और सत्र शुरू होने से 40 दिन पहले क्या होता है, इनको गिरफ्तारी से मुक्ति मिली हुई है, ठीक है, संसदीय सदस्यों को सत्र के दौरान या उससे 40 दिन पहले और 40 दिन बाद गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। और ये जो 40 दिन का अधिकार उनको मिला है सामूहिक रूप से, यह केवल मिला है दोस्तों सिविल के मामलों में, सिविल यानी सिविल के जितने भी मुकदमे हैं उसमें है, आपराधिक मुकदमों में उनको छुट्टी नहीं मिली हुई है। विशेषाधिकार केवल किसमें मिली हुई है? आपराधिक और निवारक निरोध कानून में इनको मुक्ति नहीं है, केवल एक नागरिक मुकदमों में इनको छुट्टी दी गई है। नागरिक मुकदमे जो हैं उसमें ये गिरफ्तारी से बच सकते हैं, पहली बात तो ये है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अंतर्गत ये चीज़ आ जाएगी। फिर सामूहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत आपने देखा, मतलब मैंने बताया आपको, ये आपको जो है 40 दिन व्यक्तिगत स्वतंत्रता मैंने बताई है आपको, सॉरी ये ध्यान रखिएगा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता थी। सामूहिक स्वतंत्रता में क्या होता है, जिस समय संसद का सत्र चल रहा हो उस समय किसी भी सदस्य को गवाही के लिए, ठीक है, सदन की अनुमति के बिना बुलाया नहीं सकता कोई न्यायालय। यानी कि किसी न्यायालय को अगर, अम, एमपी महोदय को बुलाना हो गवाही के लिए तो बिना, अ, जो है स्पीकर से, यानी कि संस-, अ, स्पीकर कहिए या संसद से बिना परमिशन के उनको, अ, कॉल नहीं किया जा सकता, बुलाया नहीं जा सकता। तो ये दो है आपको, एक आपका व्यक्तिगत है जिसमें 40 दिन सत्र स्टार्ट होने से, कोई भी सत्र स्टार्ट होने से 40 दिन पहले और 40 दिन बाद तक, ठीक है, अ, जो, जो, जो आपके मुकदमे हैं उस मुकदमे में आपराधिक मुकदमा ना हो, ठीक है, निवारक निरोध का मुकदमा ना हो, नागरिक मुद-, मुकदमा अगर होगा तो उसमें आप जो है नहीं बुला सकते हैं, ठीक है, बताना होगा आपको, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर आप बात करते हैं, अ, जो, अ, सभी के लिए है, जो सभी सदस्यों के लिए है, तो उसमें ये बात आपको बताई गई है कि किसी भी, अ, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, किसी भी संसद के सदस्य को, अ, बिना संसद की अनुमति के लिए किसी भी मुकदमे में गवाही के लिए नहीं कॉल किया जा सकता किसी न्यायालय के द्वारा। तो ये दो तरह के अधिकार मिले हैं, एक व्यक्तिगत है और एक सामूहिक अधिकार है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इस प्रश्न में अगर हम देखते हैं तो इस प्रश्न का निचोड़ क्या आता है। प्रश्न का निचोड़ आता है आपका, पहला क्या कह रहा है, आपराधिक मुकदमों में गिरफ्तारी की स्वतंत्रता। नहीं भाई, आपराधिक मुकदमों में किसी को भी गिरफ्तारी की कोई स्वतंत्रता नहीं प्रदान की गई है। क्या समझ रहे हैं आप?
गिरफ्तारी से कोई स्वतंत्रता नहीं प्राप्त हुई है आपराधिक मुकदमों में, ठीक। फिर निवारक निरोध कानून में भी बिल्कुल नहीं प्राप्त है। हाँ, संसद की दीवार के भीतर वाक स्वतंत्रता है, ये मैंने अभी आपको बताया है, ठीक है, आपको बताया है मैंने। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता आर्टिकल 105 के तहत ये स्वतंत्रता दी गई है, बिल्कुल 5(1 के तहत मैंने यही बात आपको बताई है। दूसरा मैंने कहा है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, जब किसी सदन के अनुम-, अनुमति ना हो गवाह के रूप में प्रमाणित नहीं किया जा सकता है, तो यही दूसरा वाला यही है आपको अनुच्छेद 105(2, तो ये दोनों प्राप्त है, बाकी पहले दूसरे नहीं प्राप्त है, यानी तीसरा चौथा प्राप्त है। तो जो कूट में दिया होगा तीसरे चौथे का ऑप्शन वही राइट हो जाएगा दोस्तों। तो ऑप्शन क्या हो गया, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये बात अच्छी तरीके से आप समझ गए होंगे मित्रों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारा है आपका, अगला प्रश्न हमारा है संसदीय विशेषाधिकार को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो बताइए, संसदीय विशेषाधिकार को अभी बताया गया है आप लोगों को, पहला पहला कह रहा है तीन, दूसरा कह रहा है चार, तीसरा कह रहा है दो और पांचवा कह, चौथा कह रहा है पाँच। तो बताइए कितने हैं? दो विशेषाधिकार बताए थे हम लोग, मैंने, मैंने बताया आपको ना, 105 एक के तहत जो है ये क्या है, अब जो है जो सामूहिक स्वतंत्रता दी गई है, मतलब एक तरह से कहिए कि सामूहिक स्वतंत्रता जो है इनको प्राप्त है संसद के सदस्यों को, और 105(2 के तहत कार्रवाइयों के प्रशासन का अधिकार इनको दिया गया है। आप ऐसे अगर समझ पा रहे हैं तो बेहतर है, नहीं तो आप समझ लीजिए सामूहिक, सामूहिक विशेषाधिकार और व्यक्तिगत विशेषाधिकार, तो दो तरह के विशेषाधिकार हैं, ये आप इतना समझ लीजिएगा, ठीक है। तो दो तरह के विशेषाधिकार प्राप्त है। संसदीय विशेषाधिकार कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो दो वर्गों में विभाजित किया गया है संसदीय विशेषाधिकार को, ठीक है, व्यक्तिगत और सामूहिक है दो, ठीक है। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, संसद में बजट के पारित होने के विभिन्न चरणों का सही अनुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, संसद में बजट के पारित होने का, ठीक है, होने, होने के विभिन्न चरणों का सही अनुक्रम निम्नलिखित में से क्या है? तो ऑप्शन लेकर के बताइए दोस्तों, फिर मैं आपको आंसर बताता हूँ। पहला कह रहा है बजट की प्रस्तुति, दूसरा कह रहा है विभागीय संपत्तियों द्वारा जांच, तीसरा कह रहा है वित्तीय विधेयक का पारित होना, चौथा कह रहा है विनियोग विधेयक का पारित होना। तो जवाब जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि कुल टोटल जानते हैं, ठीक है, टोटल अगर आप देखेंगे, टोटल प्रश्नों में देखेंगे तो कितने प्रकार के अधिकार प्राप्त हुए हैं कुल आप जान लीजिए कि जो संसद में बजट पाने की प्रक्रिया में कुल जानते हैं छह चरण होते हैं दोस्तों। कितने चरण होते हैं? सिक्स चरण होते हैं, ठीक है। छह चरणों में कुल बटा हुआ है। अब छह चरण कौन-कौन से हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो छह चरणों में क्या इनमें से कोई है क्या नहीं है आपको, ये आपको बताना है। तो बताइए जरा, मैं छह चरणों के बारे में आपसे जिक्र कर ले रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। छह चरणों के बारे में मैं जिक्र कर ले रहा हूं, आप लोग देखिए। मैं ये जो प्रश्न श्रृंखला करा रहा हूं दोस्तों, इसके पीछे का मोटिव ये है कि जो चीज़ें आप नहीं पढ़े हैं उनकी एक अच्छी समझ हो जाए, ठीक है। फिर उस पर बेस्ड हमने क्वेश्चन भी पूछे हैं, क्योंकि आप जो हमारी श्रृंखला देख रहे हैं ये सामान्य तरह से जो वीडियोज उपलब्ध कराते हैं हमारे मित्र लोग यूट्यूब चैनलों पे, उस पर उनका एक मोटिव अलग होता है। मेरा मोटिव ये है कि टॉपिक को आप अच्छे से समझें, फिर नेक्स्ट प्रश्न भी उसी पे हम आगे दे देते हैं आपको, जिससे कि एक आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए और आपको एक तरह से ये केवल प्रश्नों की श्रृंखला ना हो करके ये डिटेल कक्षा की तरह भी आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो जाए। ठीक, ये मोटिव हम लोगों का है। तो छः जो आपके चरणों में प्राप्त हुए हैं, छः चरण जो प्राप्त हुए हैं, इनमें से देखेंगे छः में कौन कौन है। पहला आपका है बजट का प्रस्तुतिकरण। क्या है? बजट, बजट का प्रस्तुतिकरण मैं लिख दे रहा हूं, आप समझ जाइएगा। पहला है बजट, छः मैं लिख दे रहा हूं आपको। दूसरा है आम बहस, दूसरा स्टेप क्या होता है? आम बहस होता है। तीसरा होता है विभागीय समितियों द्वारा जांच, समितियों, समितियों द्वारा, समितियों द्वारा जांच, ठीक है, विभागीय समितियों द्वारा जांच। और चौथा आपका होगा जो आपका अनुदान की मांग पर मतदान। क्या होगा? अनुदान की मांग पर मतदान, अनुदान की जो मांग की जाएगी उसमें मतदान होगा। और पांचवा होगा विनियोग विधेयक, विधेयक, विनियोग विधेयक का पारित होना, का पारित होना, विनियोग विधेयक का पारित होना, ठीक। और इसके बाद क्या कह रहा है, छठा आपका होगा, छठा सिक्स नंबर आपका होगा वित्त विधेयक, वित्त विधेयक का पारित होना, का पारित होना, वित्त विधेयक का पारित होना। तो कुल टोटल कितने हो गए दोस्तों? छह हो गए। अब प्रश्न क्या पूछा है, आइए हम प्रश्न पे चलते हैं, सीधे प्रश्न पे आ जाते हैं। प्रश्न में कह रहा है बजट की प्रस्तुति, ये पूछा है, इसमें क्या विभिन्न चरणों का उल्लेख करिए, तो चरण क्या क्या होंगे? चलिए तो कट नहीं होता, ओके चलिए चरणों के बारे में पूछ रहा है, तो इसमें से देखिए क्या है, बजट की, आप इसमें बात कर, ठीक है, बजट का प्रस्तुतिकरण है आपका। तो इसमें क्या क्या दोस्तों प्रश्न दे दे रहा है क्रमबद्ध तरीके से अगर आप चलेंगे तो पहला मैंने क्या बताया था आप लोगों को, बजट का प्रस्तुतिकरण होगा, तो पहला दे रहा है बजट का प्रस्तुतिकरण, बिल्कुल सही है आपका, क्या है पहला हो नंबर एक पे हो जाएगा बजट का प्रस्तुतिकरण। दूसरे पे आम बहस मैंने बताया था, तो क्या आम बहस का चर्चा यहाँ पे कर रहा है? नहीं है। फिर विभागीय समिति यानी दूसरे नंबर पर विभागीय समिति की जाँच हो जाएगी, ये बिल्कुल सही है। तीसरा आपका मैंने बताया था अनुदान की मांग पर मतदान, तो अनुदान के बारे में कहीं जिक्र ही नहीं किया यहाँ पे। विनियोग विधेयक का पारित होना, विनियोग विधेयक का पारित होना तीसरे नंबर पे हो जाएगा। फिर ठीक है, चौथे नंबर पर क्या कहा था हमने, विनियोग विधेयक का पारित हो जाना, ये चौथे नंबर पे हमने बताया था आपको। और फिर इसके बाद में वित्त विधेयक का विनियोग, ये क्या रहा है, ये वित्त नहीं होगा, सॉरी, विनियोग विधेयक का हो जाएगा, विनियोग विधेयक का तीसरे नंबर पर हो जाएगा और चौथे नंबर पर वित्त विधेयक हो जाएगा। ठीक है, ये क्रम हो जाएगा। तो पहला, दूसरा, चौथा और तीसरा, ये क्रम आपका इस तरह से यहाँ पर दिया हुआ है। होना क्या चाहिए, पहला दूसरा, यानी कि पहला दूसरा चौथा और तीसरा होगा। पहला दूसरा, समझ गए ना बात को, क्रम क्या कह रहा है, क्रम ये कह रहा है ये हो जाएगा पहला, फिर इसके बाद दूसरा होगा, फिर यहाँ पर क्या चौथा है ना, चौथा, फिर तीसरा, यही क्रम तो है आपका, ये बनेगा क्रम।
पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा, पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा, पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा, पहला ही करेक्ट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका आंसर क्या हो जाएगा, पहला, दूसरा, चौथा और तीसरा। बिल्कुल समझ गए ना दोस्तों आपको, ठीक है, छह आपको याद हो जाना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। संसद में बजट पारित करने की लंबी प्रक्रिया होती है, यह कितने चरणों से होकर गुजरता है? निश्चित तौर से मैंने अभी पिछले प्रश्न में बताया, जवाब जल्दी, जल्दी से दीजिए दोस्तों। पहले में कह रहा है चार, दूसरे में कह रहा है पाँच, तीसरे में कह रहा है छः, चौथे में कह रहा है सात, ठीक है। तो मैंने बताया ना कुल कितने छः चरण होते हैं। छः चरणों के नाम एक बार रिवीजन कर दीजिए हमको। बजट का प्रस्तुतिकरण है, आम बहस है, विभागीय समितियों की जाँच है, अनुदान की मांग पर मतदान होता है, फिर इसके बाद विनियोग विधेयक पारित हो जाता है और विनियोग विधेयक पारित होने के बाद में वित्त विधेयक जो है पारित होता हो, होता है, ठीक है। ये छह प्रक्रियाएं हैं दोस्तों। तो उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अगला प्रश्न आपका है, संसद में पुनर्स्थापित, संसद में पुनर्स्थापित किसी विधेयक के अधिनियम बनने के लिए निम्नलिखित में से किन प्रक्रियाओं का को अपनाया जा, जाना आवश्यक है, किन प्रक्रियाओं का अपनाया जाना आवश्यक है, ठीक, ये आपको बताना है, ठीक। तो जरा प्रश्न में से देख लीजिए आप लोग। तो चलिए दोस्तों देखते हैं प्रश्न को, इसको पाँचवें नंबर का जो प्रश्न है, संसद में पुनर्स्थापित किसी विधेयक को अधिनियम बनने के लिए निम्नलिखित में से किन प्रक्रियाओं का, किन प्रक्रियाओं का अपनाया जाना आवश्यक नहीं है। मतलब यानी कि संसद में पुनर्स्थापित किसी विधेयक के अधिनियम यानी कानून बनने के लिए निम्नलिखित में से किन प्रक्रियाओं का अप-, अपनाया जाना आवश्यक नहीं है। यानी कि कौन सी प्रक्रिया कानून बनने में, कोई विधेयक है जिसे कानून बनाना है उसको अपनाने में किस प्रक्रिया का सामना नहीं करना है, उन्हें कोई, कौन सी प्रक्रिया है जो आवश्यक नहीं है, ये बताना है आपको। पहला कह रहा है दोस्तों, इसे संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किया जाएगा। हाँ भाई, ये तो पारित किया जाता है, बिल्कुल सही है। चलिए मैंने जवाब बता दिया आपको, कोई बात नहीं दोस्तों, आप लोग पॉज करके जवाब दे लीजिए, फिर देखिए इसको। राष्ट्रपति अपने अनुमति प्रदान करेगा। जी हाँ बिल्कुल, राष्ट्रपति महोदय अनुमति प्राप्त कर, प्रदान करेंगे तभी कोई विधेयक कानून बन पाएगा और संसद के दोनों सदनों में पारित होगा तभी हो पाएगा, ये भी सही है। तीसरा कह रहा है संसद द्वारा अनुसमर्थन हो जाने पर प्रधानमंत्री इस पर हस्ताक्षर करेगा। अरे भाई ये कैसा होता है, प्रधानमंत्री का रोल ये नहीं, कार्यपालिका का प्रमुख, कार्यपालिका में वो जो है नेता, नेता होता है, कार्यपालिका यानी कि जो मंत्रिपरिषद होती है उसका नेता होता है, लेकिन यहाँ पर उसका ये कुछ कोई रोल नहीं है, प्रधानमंत्री इस पद पर हस्ताक्षर करेगा, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ये गलत है। विधेयक के अधिनियम बनने की प्रक्रिया विधायिका के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आती है, ठीक है, बिल्कुल विधायक क्या नाम, विधेयक के अधिनियम बनने की जो प्रक्रिया है, ठीक है, विधायिका के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आती है, बिल्कुल आती है। तो ये तीनों आपके करेक्ट हो गए, ये तीसरा जो है आपका गलत रहा, ठीक है दोस्तों। चलिए अब इसमें से अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। विधि निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से विधेयकों को कितने भागों में बांटा जाता है? तो विधि निर्माण की प्रक्रिया के हिसाब से विधायक, विधेयक जो है, विधेयक विधेयक कितने प्रकार के होते हैं? तो विधेयक दोस्तों आप जवाब दीजिए, पाँच हैं, छः हैं, सात हैं, चार हैं। जवाब आ जाना चाहिए। चलिए, विधेयक चार प्रकार के होते हैं दोस्तों। देखिए, विधि निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से विधेयक चार प्रकार के होते हैं। एक तो होता है आपका साधारण विधेयक, साधारण, साधारण विधेयक, विधेयक। दूसरा होता है धन विधेयक, तीसरा होता है वित्त विधेयक, वित्त विधेयक, और चौथा होता है संविधान संशोधन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक। तो कुल चार प्रकार के विधेयक हैं दोस्तों, ठीक है, याद रख लीजिएगा आप। विधेयक चार प्रकार के, तो प्रश्न में था चार प्रकार के विधेयक होते हैं, ठीक है। और देखिए, विधि निर्माण प्रक्रिया का जो उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है, पूछ सकता है एग्जाम में क्वेश्चन, तो आपको ध्यान हो-, होना चाहिए। क्या है विधि निर्माण की प्रक्रिया जो है, विधायी, विधायी या विधि निर्माण कह सकते हैं इसको, विधायी प्रक्रिया का उल्लेख, प्रक्रिया का उल्लेख, प्रक्रिया का उल्लेख, ठीक है, प्रक्रिया का जो उल्लेख है वो किसमें है? आर्टिकल 107 से लेकर के बेटा 111 के मध्य में है। किसमें है? अनुच्छेद 107 से 111 के बीच में। कितना? 107 से 111 के बीच में क्या दिया गया है दोस्तों? विधायी प्रक्रिया का उल्लेख संविधान के अंतर्गत किया गया है। तो इस तरह से आपको बात का आंसर समझ में आ गया होगा दोस्तों। चलिए, तो इस हिसाब से आंसर आपका फोर राइट हो जाएगा। अगला है दोस्तों सेवन नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, सेवन नंबर का जो प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसदीय विशेषाधिकार, विशेषाधिकार, कौन सा अनुच्छेद संसदीय विशेषाधिकार, संसदीय विशेषाधिकारों, विशेषाधिकारों से संबंधित है, ये होना चाहिए यहाँ पे, विशेषाधिकारों, ये एक में हो जाएगा, विशेषाधिकारों से संबंधित है। तो बताइए जरा कौन सा है अनुच्छेद संसदीय विशेषाधिकार। अभी पिछले प्रश्न में आप लोगों को मैंने बताया था, जानते हैं संसदीय विशेषाधिकार अनुच्छेद 105 में दिया गया है, दो तरह के दिए गए हैं, 105 एक, एक सौ पाँच पाँच दो, यानी कि यहाँ पर क्या है, एक सामूहिक जो है स्वतंत्रता दी गई है, विशेषाधिकार दिए गए हैं, और एक व्यक्तिगत विशेषाधिकार दिए गए हैं, तो दो हैं दोस्तों। अनुच्छेद 105 हो जाएगा। जवाब आपके सामने है, मैंने इसका आंसर इस नाते बता दिया क्योंकि मैं पिछले प्रश्न में बताया था, तो इसी वीडियो में ही है, तो इस नाते आप देख करके बता लीजिए इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आठ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें प्रश्न पूछ रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक का प्रावधान किया गया है। बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों, आपको मज़ा आ रहा होगा, हंसी आ रही होगी प्रश्न को देख करके। पहला है 111 नंबर, क्या अनुच्छेद 111 में है, अनुच्छेद 112 में है, अनुच्छेद 110 में है, अनुच्छेद 113 में है। तो किस में जो है धन विधेयक का प्रावधान किया गया है? तो आपको पता है अनुच्छेद 110 में क्या है, धन विधेयक का उल्लेख किया गया है, ठीक है, धन विधेयक का उल्लेख किया गया है, परिभाषित किया गया है, ठीक है। तो आप बात में ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, कह रहा है निम्नलिखित में से किस प्रकार के विधेयक धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आते हैं। आपको बताना है किस तरह के विधेयक धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आते हैं। ठीक, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अनु ये बताइए कि इसमें क्या प्रावधान किया गया है कि श्रेणी में नहीं आएंगे। तो आप लोग जान लीजिए, मैं यहीं पे आपको आर्टिकल बता दे रहा हूँ, आप ध्यान रखिएगा। अनुच्छेद, अनुच्छेद 110, तो धन विधेयक है तो 110 दो में दोस्तों दिया गया है। अनुच्छेद 110 में ये प्रावधान किया है कि कौन से विधेयक धन विधि की श्रे-, धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आएंगे। ठीक है, धन विधेयक की श्रेणी में कौन से विधेयक नहीं आएंगे। ठीक है, ये बताया गया है अनुच्छेद 110 में, 10 दो में बताया गया कौन से धन विधेयक की, कौन से विधेयक धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आएंगे। अब देख लीजिए, इसमें से तीन चार हैं, मैं पढ़ दे रहा हूँ। पहला है किसी जुर्माना या अन्य आर्थिक दंड से संबंधित, पहला ये हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा आपका किन्हीं सेवाओं या लाइसेंस की फीसों से संबंधित, ठीक है। तीसरा आपका होगा किसी स्थानीय प्राधिकारी या निकाय द्वारा स्थानीय प्रयोजनों के लिए कोई कर लगाने या हटाने से संबंधित अगर कोई विधेयक है तो ये विधेयक आपके धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आएगा। ठीक है, तो आपको जवाब देना होगा, इसमें जवाब देना होगा। चलिए प्रश्न देख लेते हैं कि किसी जुर्माना या आर्थिक दंड से संबंधित, बिल्कुल मैंने अभी आपको बताया। दूसरा है किन्हीं सेवाओं या लाइसेंस की फीस से संबंधित, बिल्कुल है। जैसे किसी पर जुर्माना या आर्थिक दंड लग जाएगा अगर से संबंधित कोई विधेयक है तो धन विधेयक नहीं माना जाएगा। किन्हीं सेवाओं या लाइसेंस की फीस से संबंधित बढ़ाने या घटाने की बात है तो धन विधेयक नहीं आएगा, माना जाएगा वह भी। किसी स्थानीय प्राधिकारी या निकाय द्वारा स्थानीय प्रयोजनों के लिए कोई कर लगाने या हटाने से संबंधित अगर कोई विधेयक है तो वह भी धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आएगा। इस प्रकार आपका जवाब जो हो जाएगा वह आंसर फोर हो जाएगा। उपरोक्त सभी आपके धन विधेयक की श्रेणी में नहीं आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक स-, एक व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होने के लिए और सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होता है। संसद के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होता है, ये आपको बताना है, प्रश्न का जवाब देना है कि कौन सा प्रश्न इसमें आपका सही है। ठीक है, बताना है आपको अयोग्य होता है और इसमें बताना क्या है आपको, ठीक है, इसमें बताना क्या है, पांच कूट में दिए हुए हैं दोस्तों, तो आपको जवाब बारीकी से ध्यान से देख करके देना होगा। एक फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ एक बार, एक व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य होने के लिए और सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होता है। कब अयोग्य होगा? ठीक है, अयोग्य होगा संसद के किस लिए, देखिए सदस्य होने के लिए अयोग्य कब होगा, ये दे रहा है संसद सदस्य होने के लिए अयोग्य होगा, सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए अयोग्य होगा। ठीक है, संसद कह रहा है स-, सदन का सदस्य होने के लिए और सदस्य के रूप में चुने जाने के लिए, होने के लिए और चुने जाने दोनों के लिए अयोग्य होगा, ये कहने का मतलब है। पहला प्रश्न आपका है।
यदि मतलब पहला इसका कूट है, यदि वह व्यक्ति भारत सरकार द्वारा किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ का पद धारण किए हुए है तो संसद संसद और विधि द्वारा घोषित किसी पद के धारक को अयोग्य नहीं ठहराने जाने को छोड़कर, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही है, अयोग्य होगा, होता है तो ये बिल्कुल कह रहा है प्रश्न में इसमें अयोग्य होता है तो ये बिल्कुल होगा, सही है आपका, ठीक है, ये सही है, ये इस स्थिति में क्या हो जाएगा, अयोग्य हो जाएगा व्यक्ति, नहीं अयोग्य नहीं ठहराए जाने को छोड़कर, बिल्कुल आदमी कर सकता है। यानी कि कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है यदि वह व्यक्ति भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ का पद धारण किए हुए हो, अगर वो व्यक्ति लाभ का पद धारण किए हुए है, ठीक है, संसद और विधि द्वारा घोषित किसी पद के धारक के अयोग्य नहीं ठहराए जाने को छोड़कर, ठीक है, तो ये अयोग्य, अयोग्यता होती है उसकी, ठीक है, ये अयोग्यता हो जाएगी इसकी, ठीक है। तो दूसरा इसमें क्या है, आ, उन्मुक्त दिवालिया हो, बिल्कुल अगर दिवालिया है तो वह भी संसद सदस्य का नहीं बन सकता, यह भी मतलब ये सही है, कटना मतलब कटने का मतलब ये गलत स्टेटमेंट कह रहा है, ये, ये मतलब ये स्टेटमेंट सही कह रहा है, अयोग्य है, ये अयोग्यता की डिफिनीशन में आ रहा है। जैसे भाई अब देखिए उन्मुक्त दिवालिया है तो दिवालिया व्यक्ति को कैसे किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना दिया जाएगा भाई, बिल्कुल नहीं बनाया जा सकता है, तो वही चीज़ इसमें भी है। तीसरे में कह रहा है भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत अयोग्य ठहराया जाए, दल बदल जो दे रहा है अनुसूची दस जो है दल बदल से संबंधित है, तो बिल्कुल ये भी सही है आपका है, दल बदल हो जाए सदस्यता समाप्त हो जाएगी। तीसरा चौथा कह रहा है विक्षिप्त दिमाग वाला हो यानी कि पागल हो, एक सक्षम न्यायालय द्वारा उसे ऐसा घोषित किया गया हो, तो बिल्कुल साहब ये चारों हो जाएंगे, तो इस हिसाब से कूट इसका जो हो जाएगा वो आपका बन जाएगा सभी कूट में से, तो सभी जो है अयोग्यता ठहराने के लिए पर्याप्त है, ठीक है। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे राज्य में पहले पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है? राज्य में किसे पहले पुनर्स्थापित नहीं किया, राज्यसभा में, सॉरी दोस्तों राज्यसभा शब्द है, मैंने गलती से राज्य पढ़ दिया। निम्नलिखित में से किसे राज्यसभा में पहले पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता, तो यानी कौन सी ऐसी चीज़ है जो राज्यसभा में पहले नहीं लाई जा सकती, यानी इसमें कहने का सेंस यहाँ पर कौन सा ऐसा विधेयक है जो राज्यसभा में पहले नहीं लाया जा सकता है। देखिए पहला क्या कह रहा है, संविधान संशोधन, संवैधानिक संशोधन यानी संविधान संशोधन कहिए इसको। दूसरा कह रहा है कैग की रिपोर्ट, तीसरा कह रहा है वार्षिक वित्तीय विवरण, और चौथा कह रहा है किसी राज्य की सीमाएं बदलने के लिए विधेयक। तो देखिए सब कुछ हो सकता है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर क्या नहीं हो सकता है आपका वार्षिक वित्तीय वितरण विवरण जो है ये क्योंकि बजट से संबंधित है ये, तो बजट कहाँ होता है, लोकसभा में होता है दोस्तों, लोकसभा में पेश होता है, तो यहाँ बिल्कुल ये नहीं हो पाएगा, ठीक है।
चलिए इलेवन नंबर प्रश्न भी आपका सॉल्व हो गया। अगला क्वेश्चन है, धन विधेयक से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? धन विधेयक के बारे में बताना है कौन सा एक सही नहीं है, ये आपको बताना है दोस्तों, ठीक है। तो आपको देखिए कूट में क्या दे रहा है, कूट में दे रहा है मतलब ऑप्शंस क्या दे रहे हैं। पहला कह रहा है इसे राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है, तो सही है भाई, धन विधेयक को राज्यसभा में स्थापित सही नहीं है बता रहा है ना, तो पूछना है सही नहीं है तो सही है, बिल्कुल राज्यसभा में नहीं दिया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे आपको बताना है क्या सही नहीं है, पूछना है कोई एक होगा जो सही नहीं होगा, सही नहीं, ठीक है। तो पहला कह रहा है इसे राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता है, तो ये तो सही है, ठीक है। दूसरा कह रहा है यदि कोई प्रश्न उपवत होता है, उपगत होना चाहिए दोस्तों, ये प्रश्न उपगत, उपगत, ग, उपगत, अगर कोई प्रश्न उपगत होता है, ठीक है, यदि कोई प्रश्न उपगत होता है कि विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होगा, ठीक है, तो अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होगा। ये बताइए कैसा स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही निर्णय है, ठीक है, ये भी सही आपका है, इसमें बताना सही नहीं कौन सा है। अगला है कौन दोस्तों, कौन सा कह रहा है धन विधेयक पर गतिरोध की स्थिति में राष्ट्रपति संसद की संयुक्त बैठक बुलाता है। अरे बिल्कुल नहीं भाई, केवल साधारण विधेयक पर, साधारण विधेयक पर, विधेयक पर ही संयुक्त बैठक का प्रावधान है, संयुक्त, संयुक्त बैठक का प्रावधान है, बैठक। अब ये संयुक्त बैठक बुलाता कौन है? राष्ट्रपति बुलाते हैं, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति को शक्ति कहाँ से मिलती है? अनुच्छेद 108 से मिलती है। अनुच्छेद 108 से राष्ट्रपति महोदय को शक्ति मिलती है और, और साधारण विधेयक जो होते हैं उन पर संयुक्त बैठक कराई जाती है। अभी तक मैंने पिछले वीडियो में बताया तीन बार संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए ये हो गया आपका। अब अगला क्या है? धन विधेयक राष्ट्रपति, यही गलत हो गया, धन विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही पुनर्स्थापित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। बिल्कुल सही है, बिना राष्ट्रपति की स्वीकृति के धन विधेयक लाया ही सिफारिश पुनर्स्थापित किया ही नहीं जा सकता, तो ये भी सही है, केवल आपका तीसरा गलत होगा और सारे प्रश्न आपके बहुत ही सही हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के किस लिए आयोजित की जाती है? भारत के संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के किस लिए आयोजित की जाती है, ये प्रश्न कह रहा है। बैठक नहीं, बैठकें, बैठकें होना चाहिए सेंटेंस यहाँ पर कुछ ऐसे होना चाहिए, बैठकें, बैठकें, ठीक है, बैठकें, ये हटा देंगे। संयुक्त बैठकें किस लिए आयोजित की जाती हैं, ठीक है, संसद की संयुक्त बैठकें किसके लिए की जाती हैं, अब बताइए, अभी प्रश्न बताया मैंने जवाब आपको। देखिए, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, ठीक है, किस पे की जाती हैं? राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए क्या ऐसा होता है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं होता। दूसरा, राष्ट्र, भारत का राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति को निर्वाचन करने के लिए भारत के होना चाहिए बेटा, यहाँ गलत है। भारत के राष्ट्रपति को निर्वाचन करने के लिए, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, सॉरी यहाँ पे सब दोस्तों उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए कह रहा है, तो नहीं, इसके लिए भी नहीं होगा, बिल्कुल नहीं। ना तो राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, ना उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। तीसरा है संविधान संशोधन विधेयक को अंगीकृत करने के लिए, बिल्कुल नहीं दोस्तों। फिर चौथा क्या, उस विधेयक पर विचार करने के लिए तथा उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों पर मतभेद हो, जी हाँ, तो साधारण विधेयक के लिए सीधा यही कहने का सेंस यहाँ पर यही सही हो जाएगा, बाकी शेष तीनों गलत होंगे। फोर्टीन नंबर प्रश्न है आपका है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सामान्य बजट प्रस्तुत किया जाता है? सामान्य बजट प्रस्तुत किया जाता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सामान्य बजट प्रस्तुत किया जाता है? अनुच्छेद बताइए, अनुच्छेद 111, अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 113, अनुच्छेद 114। क्या प्रश्न पूछा है? सामान्य बजट प्रस्तुत किया जाता है, तो संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत दोस्तों सामान्य बजट प्रस्तुत करने का प्रावधान है। अनुच्छेद 112 के तहत क्या प्रावधान किया गया है? सामान्य बजट प्रस्तुत करने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, बजट में सरकार की मांगों के, के प्रति आमतौर पर विपक्षी दल द्वारा असहमति व्यक्त करने के लिए जो है कटौती विधेयक को लेके आया जाता है। ठीक है, ठीक है, कटौती, सॉरी कटौती प्रस्ताव दोस्तों, गलती हो गई मुझसे, क्षमा चाहूँगा आपसे, कटौती प्रस्ताव लेकर के आता है। तो बहरहाल आपको यहाँ पर प्रश्न पूछा था सामान्य बजट प्रस्तुत किया जाता है किस अनुच्छेद के तहत, तो अनुच्छेद 112 के तहत प्रस्तुत किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बताना आपको क्या है, राज्यसभा के बारे में कौन से कथन सत्य नहीं है ये आपको बताने हैं। ठीक है, चलिए राज्यसभा के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है यहाँ पर बताना है। ठीक है, राज्यसभा पहला प्रश्न, पहला ऑप्शन है राज्यसभा मुख्य रूप से राज्यों के प्रतिनिधियों के रूप में काम करती है। राज्यसभा मुख्य रूप से राज्यों के प्रतिनिधियों के रूप में कार्य करती है, बिल्कुल ये सत्य है दोस्तों, यही रोल है राज्यसभा का। दूसरा है विधि निर्माण प्रक्रिया, विधि निर्माण संबंधी प्रस्ताव को पहले लोकसभा में पेश किया जाता है, तत्पश्चात राज्यसभा में पेश किया जाता है। ये नहीं है दोस्तों, विधि निर्माण की प्रक्रिया किसी में भी लोकसभा राज्यसभा में से किसी में भी पेश किया जा सकता है। ठीक है, प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में पहले पेश किया जा सकता है, इसका कोई प्रतिबंध नहीं है दोस्तों, तो ये आपका गलत हो गया। ठीक है, तो कोई एक ही गलत बताना था। चलिए तो और पढ़ देता हूँ मैं। तीसरा क्या है, तीसरे में आपको दे रहा है जो दोस्तों, तीसरा कह रहा है आपका कि राज्यसभा लोकसभा द्वारा पारित कानूनों की समीक्षा करती है तथा आवश्यकता पड़ने पर उसे संशोधन कर सकती है। हाँ ये सही है बिल्कुल। फिर अगला कह रहा है दोस्तों क्या, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं। बिल्कुल है भाई, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य ही करते हैं, बिल्कुल सही कह रहा है आपको। ठीक है, तो ये आपका सही हो गया, दूसरा केवल गलत था दोस्तों। तो इस तरह से आपको 15 क्वेश्चन हो गए। 16 नंबर प्रश्न पे हम लोग पहुंच चुके हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको मजा आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, दिलचस्पी आपकी प्रश्नों को लेकर के बढ़ रही होगी। कौन सा कथन सत्य है दोस्तों? राज्यसभा के संदर्भ में, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? चलिए पहला देखते हैं हम लोग कौन सा सही है। कह रहा है यह राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है तथा इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष विधि से होता है। अरे भैया कैसे होता है? राज्यसभा के सदस्यों का अभी पिछले प्रश्न में था, क्या था कि जो विधानसभाएं होती हैं ना, विधानसभा, विधानसभा के सदस्यों के द्वारा राज्यसभा के स-, के सदस्यों का चुनाव किया जाता है, ठीक है। तो ये आप बहुत अच्छी तरीके से जानिए, राज्य, राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष विधि से होता है। क्या कह रहा था ये प्रश्न? कह रहा सत्य है। प्रश्न कह रहा है यह राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, तो ये तो सही है यहाँ तक। इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष विधि से होता है, ठीक है। ये अप्रत्यक्ष विधि से नहीं होता है भाई, इसमें से क्या कह रहा है इसमें कि अप्रत्यक्ष विधि से नहीं होता है, यहाँ पर प्रत्यक्ष विधि से होता है ना। राज्यसभा के सदस्यों का, राज्यसभा का प्रतिनिधित्व करती है तो सही है, इसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष विधि से होता है। अरे भाई इसमें से अप्रत्यक्ष विधि से होता है, हाँ अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा होता है भाई, इन लोगों का मत होता है इसमें। तो आपको जो है बताना है कौन सा कथन इसमें क्या कहा है सत्य है। तो ये तो बिल्कुल कथन सत्य है बेटा, ये सत्य है, बिल्कुल सत्य है। अप्रत्यक्ष रूप से होता है ना जी, इसमें क्या होता है कि इनका जो जनता के द्वारा नहीं चुनाव होता है ना, ये जो जनता के प्रतिनिधियों के द्वारा चुनाव किया जाता है ना इनका, तो जो जनता के प्रतिनिधियों द्वारा, जैसे राष्ट्रपति का चुनाव हो गया, उपराष्ट्रपति का चुनाव हो गया, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव हो गया, ये सब अप्रत्यक्ष विधि से होते हैं दोस्तों, ठीक है। एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा, ठीक है, स्थानांतरित होता है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा इनका चुनाव किया जाता है। तो ये सही हो गया दोस्तों, क्षमा चाहूँगा थोड़ा सा दिमाग कंसंट्रेट नहीं हुआ, तो ये आपका पहला सही हो जाएगा। अगला कह रहा है राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव चुनाव नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल यही तो करते हैं यार, ये नहीं नहीं हाँ होता है, यही तो करते हैं लोग, ठीक है। अगला है संविधान की पांचवी अनुसूची में पांचवी प्रत्येक राज्य के निर्वाचित होने वाले सदस्यों की संख्या, अरे नहीं भाई चार में है, पाँच में कहाँ है, एक आगे बढ़ गए आप, गलत हो गया, ठीक है, ये भी गलत हो गया। दूसरा अगला कह रहा है प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर राज्यसभा के दो तिहाई सदस्यों का कार्य, अरे नहीं यार एक तिहाई, एक बटे तीन होता है, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया इस आधार पे, अब ये एक बटे तीन तो करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए पहला ही केवल करेक्ट था, दोनों बाकी सब गलत थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सेवनटीन नंबर का, संसद के संदर्भ में लिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? संसद के बारे में कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। चलिए पहला आपका है, ठीक है, पहला है क्या? पहला कह रहा है संसद पूरे देश या देश के किसी भी भाग के लिए कानून बना सकती है, बिल्कुल कोई बट ही नहीं है, बिल्कुल सही है ये। दूसरा कह रहा है संसद भी कोई भी आ, कोई भी महत्वपूर्ण विधेयक बिना मंत्रिमंडल की स्वीकृति के संसद में पेश नहीं किया जा सकता है। बिल्कुल भाई, बिना स्वीकृति के कैसे महत्वपूर्ण विधेयक संसद में पेश किया जाएगा। तीसरा है आपका, संसद कार्यपालिका को उसके अधिकार क्षेत्र में सीमित रखती है तथा जनता के प्रति उनके उत्तरदायित्व को सुनिश्चित करती है। बिल्कुल सही है ये। अगला है, लोकतंत्र में संसद कराधान तथा सरकार द्वारा धन के प्रयोग पर नियंत्रण रखती है। बिल्कुल सही है दोस्तों, संसद लोकसभा में संसद कराधान सरकार द्वारा धन के प्रयोग पर नियंत्रण रखती, कैग यही करता है ना, जो समितियां हैं लोकतंत्र में ये कह रहा है दोस्तों, लोकतंत्र, सॉरी मैंने लोकसभा पढ़ दिया, लोकतंत्र में संसद, हाँ बिल्कुल लोकतंत्र में यानी कि जो जनता का तंत्र है, संसद कराधान पर सरकार द्वारा धन के प्रयोग पर नियंत्रण रखती है, बिल्कुल रखती है दोस्तों। तो ये उपयुक्त में से सभी हो जाएगा दोस्तों, पांचों इसमें से करेक्ट हो जाएंगे आपके, ठीक है, उपयुक्त सभी हो जाएंगे यहाँ पे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। 18 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है लोकसभा की शक्तियों में निम्नलिखित में से कौन शामिल है। लोकसभा की कौन सी शक्ति, कूट में बताना है क्या? नहीं, कूट में नहीं बताना है दोस्तों, लोकसभा की शक्ति बताना है आपको। तो लोकसभा की शक्ति क्या है? यह संघ सूची, समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाने की भूमिका निभाती है। कोई डाउट है किसी को? बिल्कुल नहीं होना चाहिए। दूसरा है, यह धन विधेयक और समा, समान विधेयकों को प्रस्तुत व पारित करती है। यह धन विधेयकों को, समान विधेयकों को सामान्य होना चाहिए, न कि समान होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों सामान्य, सामान्य, सामान्य होना चाहिए, समान नहीं है। सामान्य विधेयकों को प्रस्तुत व पारित करने करती है, तो बिल्कुल सही है दोस्तों ये भी। यह आपातकाल की घोषणा की स्वीकृति देती है, बिल्कुल करेगी, संसद ही तो करती है दोस्तों सब। अगला है, यह समिति व आयोग का गठन करती है, बिल्कुल करती है, और उसके प्रतिवेदनों पर विचार करती है, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो उपयुक्त में से सभी हो जाएगा दोस्तों, यहाँ सारे कूट सही दिए गए हैं, सभी ऑप्शन सही हैं। और सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपका है आज का, राज्यसभा की शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, यानी राज्यसभा की कौन सी शक्ति है, इसके बारे में आपको बताना होगा, ठीक है। चलिए, तो राज्यसभा की कौन सी शक्ति है दोस्तों, देखिए पहला कह रहा है राज्यसभा विधेयकों पर विचार कर उन्हें पारित करती है और धन विधेयक में संशोधन प्रस्तुत करती है। बिल्कुल दोस्तों, क्या करती है ये, देखिए सामान्य विधेयकों पर विचार विमर्श करती है, यानी कि संयुक्त बैठक कर सकती है, विचार विमर्श भी करती है, कोई ज़रूरी नहीं है, अगर मतभेद होगा तो संयुक्त बैठक हो सकती है, नहीं है तो विचार करके वो भेजेगी और राज्यसभा के पास एक लोकसभा के पास भेजेगी। लोकसभा अगर चाहे तो सुधार करे, चाहे ना सुधार करे, अगर पुनः भेजती है तो वो स्वीकृति उनको देनी पड़ेगी, एक तरह से कहिए दोबारा स्वीकृति देंगे और फिर उसके बाद जाएगा आगे, ठीक है। और धन विधेयक को संशोधन प्रस्तुत करती है, बिल्कुल धन विधेयक के बारे में मैंने बताया कि संशोधन प्रस्तुत वो चाहे तो कर सकती है, धन लाएगा लोकसभा में भेजेगा, अगर लोकसभा ने स्वीकृति दे दी तो दे दी, मतलब उनको मतलब मान लिया तो मान लिया, नहीं मान लिया तो भी उनको पारित चौदह दिनों के अंदर हो जाएगा, तो ये करेक्ट है।
दूसरा है, संवैधानिक संशोधन को पारित करती है, संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है, ठीक है। राज्यसभा जो है संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है, राज्यसभा की शक्तियों के संदर्भ में पूछा है दोस्तों, तो करती है ना, ठीक है। संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है, बिल्कुल संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है वो। उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव केवल इसी सदन में लाया जा सकता है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है आपको। यह संसद को राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने के लिए अधिकार देती है, जी हाँ, अनुच्छेद जो है दो सौ उनचास, दो सौ उनचास यही है, राज्यसभा पे कानून बनाने, राज्य सूची के ऊपर कानून बनाने के लिए संसद को यह शक्ति देता है राज्यसभा, ये बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। अगला है उपयुक्त सभी, तो बिल्कुल सही है, सभी कूट सही थे दोस्तों, तो इस तरह से इसका ऑप्शन आपका जो फाइव है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अब कूट के झमेले से बचने के लिए दोस्तों हम लोगों ने ये इस तरह का ऑप्शंस देने के लिए आपको तत्पर हुए हैं कि जिससे कि आपको पढ़ने में और समझने में आसानी हो। देखिए है क्या, ये प्रश्न जो आपको वीडियो में देखते हैं उस समय जब तक ये रिलैक्स मोड से नहीं देखेंगे तब तक आप नहीं कर पाएंगे। हम ये करते क्या है दोस्तों, इस तरह के प्रश्न बनाने से हमारा पर्पज़ क्या है, पर्पज़ ये है कि आप उस तथ्यों को याद कर लें, रट लें, जिससे कि आपके दिमाग के स्मरण स्थल पे पहुंच जाए। दो बार आप देखेंगे वीडियो तो याद हो जाएगा। अब कूट कुछ भी दिया रहेगा तो आप उसको करेक्ट कर लेंगे। उम्मीद है मेरी बात से आप सहमत भी होंगे। और आज का दोस्तों आखिरी सवाल है जो आपके लिए बहुत ही अच्छा और उपयोगी होने वाला है। चलिए प्रश्न के बारे में सुन लेते हैं। प्रश्न को निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है ये हमको बताना है दोस्तों। पहला है कौन सा सत्य है बताना है, ये आपको बताना है। पहला कह रहा है पहली लोकसभा में विपक्ष की में सबसे बड़ा राजनीतिक दल स्वतंत्र पार्टी था, ठीक है, पहला सबसे बड़ा राजनीतिक दल स्वतंत्र पार्टी था, तो ये आपका आ, सही है या गलत है, कौन सा सत्य है? तो बिल्कुल गलत है दोस्तों। सबसे बड़ा दल जो है स्वतंत्र पार्टी नहीं था, बल्कि उसकी जगह पर क्या था आपका, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया था, ठीक है। भारत का सब लोकसभा में जो पहली लोकसभा थी उसमें विपक्ष में सबसे बड़ा जो दल था कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, याद कर लीजिएगा आपको, communist, communist party of, communist party of, party of India, क्या था, India, communist party of India, note कर लीजिए। सबसे बड़ा राजनीतिक दल था कब, जब पहली लोकसभा गठित हुई थी तब। चलिए दूसरा क्या कह रहा है, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में मान्यता दी गई, ठीक है, मन, सॉरी नेता प्रतिपक्ष को मान्यता दी गई, बिल्कुल सही है दोस्तों। उन्नीस सौ उनहत्तर में ही सबसे पहले, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में ही सबसे पहले नेता प्रतिपक्ष की मान्यता दी गई थी। और इस वर्ष जो किया गया था जिनको राम सुभग सिंह जो थे वो विपक्ष के नेता थे। कौन थे? राम सुभग सिंह, राम सुभग, सुभग सिंह, राम सुभग सिंह ये पहले शख्स थे जिन्होंने, जिन्हें नेता प्रतिपक्ष बनाया गया, यानी नेता विपक्ष के रूप में एस्टेब्लिश किया गया था। तो ये बिल्कुल करेक्ट आपका है आपका, ठीक है।
ओके, और इसके बाद में ये पहला गलत था आपका, और इसके बाद में कौन सा सत्य एक ही था तो बाकी तो गलत होंगे दोस्तों। कह रहा लोकसभा में यदि किसी दल के न्यूनतम 75 सदस्य न हो तो उसके नेता को कौन, उसके नेता को नेता प्रतिपक्ष के रूप में मान्यता नहीं मिल सकती है? नहीं दोस्तों, इसमें होना क्या चाहिए कि लोकसभा की कुल सीटों का लगभग 10% होना चाहिए उसके पास। उसके क्या लोकसभा की, लोकसभा की कुल सीटें जितनी भी हैं लोग की का 10%, लोकसभा, मैं ऐसे लिख दूं, लोकसभा की सीटों का, सीटों का, कुल सीटों का, मतलब कुल सीटों का, कुल सीटों का, लोकसभा की कुल सीटों का दस प्रतिशत, दस प्रतिशत जो होना चाहिए। अब लोकसभा की कुल सीटें कितनी हैं? 550 हैं दोस्तों। 550 का 10% निकालेंगे तो 55 हो जाएगा, तो 55 सदस्य होने चाहिए। 55 सदस्य होंगे जिस राजनीतिक पार्टी के, उसे ही नेता प्रतिपक्ष घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, लोकसभा में प्रतिपक्ष मान्यता के लिए ये व्यवस्था है। और एक बात जान लीजिए कि 1977 में जो है विपक्ष के नेताओं ने वेतन और भत्ते अधिनियम 1977 के अनुसार लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष की मान्यता के लिए किसी दल के पास लोकसभा के लिए कुल 10%, लोकसभा का कुल 10% अर्थात 55 सीटें होनी आवश्यक हैं। ये है किस अधिनियम में, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, संसदीय अधिनियम 1977, याद रख लीजिएगा, संसदीय अधिनियम, अधिनियम 1977, 1977 में क्या किया गया है दोस्तों, विपक्ष के नेताओं के लिए बेत, के वेतन एवं भत्ते जो है संसदीय अधिनियम 1977 में दिए गए हैं। ठीक है, ये बातें बताई गई हैं। और इसमें कहा गया है कि लोकसभा की कुल सीटों का 10% और 10% जो होता है 550 में से, अभी देखिए मैं 550 क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जो अधिनियम 2000 जो है 19 जो पारित हुआ है एंग्लो इंडियन के समाप्ति के लिए, वो आपका जो है अधिनियम जो पारित हुआ है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग। जो सॉरी जो संविधान संशोधन भी बता दूं आपको कि 104वां संविधान संशोधन जो किया गया है भारतीय संविधान में, और जो उन्नीस सौ उन्नीस में, सॉरी 2019 में, एक सौ चारवां संविधान संशोधन 2019 में हुआ है, जिसके तहत ये कर दिया गया है और ये लागू कब हुआ, 26 जनवरी 2020 को पूर्ण रूप से लागू हो गया है। और इसमें कह दिया गया है कि एंग्लो इंडियन समुदाय के जो, ठीक है, एंग्लो इंडियन समुदाय के जो राष्ट्रपति दो लोगों को लोकसभा में अगर प्रतिनिधित्व नहीं है अनुच्छेद 331 के तहत, और राज्यों में अगर प्रतिनिधित्व नहीं है तो अनुच्छेद 333 के तहत जो राज्यपाल एक एंग्लो इंडियन सदस्य की नियुक्ति करता था, अब उसको समाप्त कर दिया गया है। तो बात यहाँ लोकसभा की चूंकि चल रही है तो अनुच्छेद अधिकतम पाँच सौ बावन हुआ करते थे, अभी क्या हो गया है, ये 104वां जो संविधान संशोधन 2019 लाया गया, इसके तहत जो एंग्लो इंडियन सदस्यों की जो नियुक्ति कर सकते थे राष्ट्रपति महोदय, अब उसको समाप्त कर दिया गया है। अब राष्ट्रपति महोदय एंग्लो इंडियन सदस्यों की नियुक्ति नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार इसका निष्कर्ष यह निकलता है कि लोकसभा के कुल सदस्यों की जो संख्या हुई वो केवल 550 रह गई है अब। ठीक है, अब 550 का जो है 10% यानी 55 सदस्य हो जाएंगे।
ये बनेंगे आपके क्या टोटल, यही आपके जिनके पास होगी वही नेता प्रतिपक्ष हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों प्रश्नों की ये ट्वेंटी क्वेश्चन की श्रृंखला कंप्लीट हो गई। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी और कोई भी असुविधा आपको नहीं हुई होगी। तो इसी तरह से दोस्तों मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए। आशा करता हूँ कि सारी चीज़ें आपके लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हो रही होंगी। इसी तरह से खूब मेहनत करिए, खूब संघर्ष करते रहिए जीवन में। निश्चित तौर से एक दिन दौर ऐसा आएगा कि आपकी हर सब्जेक्ट में बहुत अच्छी कमांड हमारे चैनल के थ्रू आप लोगों को उपलब्ध कराई जाए, तथ्यों के आधार पर हो जाएगी। और निश्चित तौर से आप जो सपने लेकर के जिस फील्ड में उतरे हैं, निश्चित तौर से हमारी एकेडमी जितना भी सहयोग कर सकती है, हम लोग जितना सहयोग कर सकते हैं आप लोगों के साथ हैं और हमेशा बने रहेंगे दोस्तों। ये हम लोगों का वादा जो है ये ऐसे ही नहीं है, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे वादे किए और हम लोग जो वादा कर रहे हैं ये निभा भी रहे हैं। आगे आप इसको देखेंगे भी। अभी अगर ट्रस्ट नहीं आ रहा है तो समय के साथ आपको निश्चित तौर से आ जाएगा, बट अपना जो टास्क दिया जाता है उस टास्क को पूरा करते रहें, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है किसी चीज़ को चेक करने का, आपको काम करने का समय है। करिए, सफलता सुनिश्चित करिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।